हमारे साथ जुड़ चुके हैं सुमित जी, वो आपको बताएंगे वो एक बेहतरीन स्टॉक जहां पर बाजार बहुत ही जबरदस्त तरीके से बुलिश है।
देखिए, आज का इक्का में आ, बहुत सारे नाम थे वैसे तो, क्योंकि पूरा केमिकल सेक्टर ही जोरदार तेजी में है।
आज तो बहुत दिक्कत हुई होगी आपको।
हाँ, मतलब इतनी बड़ी सूची थी तो काटना पड़ रहा था किसको लें किसको ना लें। दो तीन नाम भी है, लेकिन लास्ट में एक ही नाम निकाला, वो है लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स का। शानदार तेजी में स्टॉक है और इसी चैनल पे अलग अलग लेवल पे अलग अलग जानकारों ने राय दी है इसमें तेजी की, चाहे वो राजेश पालविया साहब हों या फिर आशीष चतुर्मोता साहब हो, सबने ही खरीदारी की यहाँ पर राय दी। स्क्रीन पर आपके रिटर्न आप देख ही पा रहे हैं। तीन दिन के अंदर शेयर 25 परसेंट के आसपास उछल चुका है। एक आंकड़े आपके आ, सामने आएंगे, एक हफ्ते में 25, एक महीने में चौहत्तर, वाई टी डी एक सौ अठहत्तर और लिस्टिंग से लेकर अब तक 180 परसेंट तक का रिटर्न इस स्टॉक ने दिया है। ऐसा हुआ क्या जो इतनी बड़ी मूवमेंट स्टॉक के अंदर आते हुए दिखाई पड़ी? देखिए, पहली चीज तो इसके नतीजे बहुत ही शानदार थे। दूसरा, ब्रोकरेज हाउसेस के अपग्रेड्स आए थे जिसके आधार पर शेयर चला और सभी के टारगेट्स अचीव करके उसके ऊपर एक्सीड करता हुआ दिखाई पड़ रहा है। केमिकल सेक्टर की तेजी भी है, टेलविंड भी है, जो प्राइसेस बढ़ रहे हैं उसका भी इंपैक्ट है, ड्यूटी कट है उसका भी इंपैक्ट है, तो ये और कुछ फैक्टर हैं जो कि सपोर्ट कर रहे हैं इस पूरे सेक्टर की तेजी को। इसके अलावा सबसे क्रूशियल पार्ट इसकी वैल्यू जो बाजार ने आइडेंटिफाई की उसके आधार पर चलता हुआ दिखाई पड़ा। अब वैल्यू कैसे आएगी वो आप टेबल देखेंगे, उससे समझ में आएगा आपको। एक स्क्रीन पे आंकड़े आएंगे। कंपनी की एफ वाई ट्वेंटी वन की सेल्स करीब करीब सत्रह सौ अड़सठ करोड़ रुपए के आसपास थी और एबिटा करीब करीब दो सौ बयासी करोड़ रुपए के आसपास था, मार्जिन रफली सोलह परसेंट के आसपास और मुनाफा एक सौ सत्ताईस करोड़ रुपए के आसपास। ये चार आंकड़े आप पिछले पूरे वित्तीय वर्ष के हिसाब से देखेंगे, लेकिन उसके सामने इस क्वार्टर का अगर आप नंबर उठा के देखेंगे तो बड़ा फेरबदल वहां होता हुआ दिखाई पड़ेगा। जहां पिछले साल भर में कंपनी ने सत्रह सौ करोड़ के रेवेन्यूज निकाले थे, इस क्वार्टर में महज आठ सौ करोड़ रुपए के आसपास के रेवेन्यू आ गए, यानी कि हाफ रेवेन्यू इस क्वार्टर में ही खाली आ गए। दो सौ बयासी करोड़ के एबिटा के सामने एक सौ पचपन करोड़ का एबिटा इस क्वार्टर में आ चुका है। पूरे साल में कंपनी सोलह सत्रह परसेंट मार्जिन निकालती है, इस बार ही इक्कीस परसेंट के मार्जिन ऑलरेडी निकाल चुकी है अब तक। और सबसे बड़ी चीज मुनाफा जो पिछले साल एक सौ सत्ताईस करोड़ था, इस बार ही महज एक सौ दो करोड़ रुपए के आसपास आ चुका है। ये वैल्यू ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ के हिसाब से लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स अभी भी अट्ठाईस के मल्टीपल पे कामकाज कर रहा है, दीपक नाइट्राइट तीस के, जुबिलेंट इंग्रेविया अट्ठारह के और अल्काइल अमाइन करीब करीब सत्तर के। तो अगर ये इतनी अच्छी वैल्यू दिखा चुका है तो हो सकता है इस सेक्टर की बाकी अंडर वैल्यूड कंपनीज जो है उनमें मूव आता हुआ दिखाई पड़े। तो आप जुबिलेंट इंग्रेविया के ऊपर अब यहां से नजर बना के रख सकते हैं।
चलिए, तो ये समझिए बिछड़े हुए दो भाई हैं जो अलग-अलग क्षेत्र में ट्रैक, ट्रेड करते हैं, लेकिन काम दोनों का ऑलमोस्ट सिमिलर है। आज इत्तेफाकन आशीष चतुर्मोता हमारे साथ जुड़े हुए हैं और सुबह जो पहला ट्रेड आपने दिया था वो लक्ष्मी ऑर्गेनिक केमिकल्स ही दिया था। आशीष जी, आज का दस परसेंट सर्किट तो स्क्रीन पर है ही, अब।